ब्रॉडवे तो हडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा अकीकत दी उडान नाशका दोस्तों मैं अमर्शीद ब्रॉडवे इमिकेशन सर्फिस से लगातार कोशिश रहती है लेटस्ट इंबॉड़न अपडेट कैनिडा स्टडी विजा को लेके आपके साथ शेयर करते रहें तांकि आप जादा नौलेजड और इंफॉर्म्ड रहें तो लॉगड़न अब ने लॉगड़न लॉगड़न थी सीरीज कहलें इंडिया में लॉगड़न वन हुआ टू हुआ अब तीसरे लॉगड़न की तरफ बढ़ रहें और पंजाब में भी ये रिस्टिक्शन्स अब लागू हो चुकी है और सिमिलर कुछ रिस्टिक्शन्स कैनिडा में भी लागू हो चुकी है तो ये restrictions आपके study visa के process को या study visa के travel को कितना effect कर सकती है कितना नहीं कर सकती है उसके उपर बातचीत रहेगी सो सबसे पहले मैं चाहूंगा कि इस channel को जरूर subscribe करें तांकि आप जादा से जादा informed और knowledge डाके रह सकें आपके कोई question हैं सवाल है तो आप मुझे Instagram पर follow करके वहाँ पर messages कर सकते हैं अपने questions को So जो present restrictions हैं पहले हम इंडिया में लगी ही restrictions की बात करते हैं जिसमें सबसे important है कि IELTS institutes को बंद कर दिया गया है जितने भी educational institutes हैं school हैं, colleges हैं और IELTS centers हैं उनको पंजाब government ने 15 January तक बंद कर दिया है जो बच्चे Canada की planning कर रहे थे जो आने वाले दिनों में IELTS के लिए करने वाले थे उनको I advise you do not stop your process क्यों? वो भी मैं आगे जाके बताता हूँ बढ़ सबसे पहले मैं ये आपको कहूंगा कि आप अपनी online IELTS classes अब start कर लें क्योंकि physical classes के comparatively IELTS classes की learning कही बार slow होती है तो आपको ज़्यादा time लग सकता है तो जतना जल्दी आप start करेंगे उतना जल्दी आप अपने achievable score पे पहुंच सकेंगे IELTS के exam बंद नहीं किये गे क्योंकि 100 तक की gathering allowed है होटेल्स के अंदर और IDP अपने जो exams है उनको 100 below की gathering रखके conduct कर सकता है So that is a good part कि आपका IELTS के exam चलते रहेंगे coachings जरूर affect होंगी आने मले दिनों में उसके इलावा अगर Canada के अंदर बात करें तो वहाँ पर भी local जो lockdown से वो किये गये हैं जिम से बार्स हैं ऐसी चीज़ों को बंद किया गया है सेम चीज़ों को इंडिया में भी restrict किया गया है बट अब जो इसके बीच में में चीज़ होती है student का visa और travel तो ये मैं आपको बता दू कि ये दो चीज़ें least affected रहेंगी इनका बहुत कम chance ही से बंद होने का because इतने COVID के नंबर होने के बाद US के अंदर भी UK के अंदर भी Australia में भी और Canada में भी कहीं पर भी travel को लेके या travel को रोकने की कोई भी statement किसी भी country ने नहीं दी है because travel को रोकना economies को down करना होगा तो international travel के रोकने के chances ना के बराबर है उसे लेके आप बेफिकर रह सकते हैं इस lockdown में ऐसा कुछ भी होने की संभावना बहुत minor है Omicron क्योंकि Omicron बहुत ज़्यादा affecting नहीं है, speed से फैलता जरूर है बट ये उतना ज़्यादा dangerous virus नहीं है secondly, already RT-PCR की test report चलती है यहाँ पर भी होता है, फिर वहाँ जाने के बाद होता है, तो इसी के उपर ये travel system चलता रहेगा ये कहीं पर भी आपके process को disturb करेगा, लेकिन जो आपका major disturbance है वो आइस की coaching होगी, offices immigration offices, visa consultant offices ये सब खुले रहेंगे Canada के अंदर हाँ बहुत सरे बच्चों को आप ये benefit हो सकता है कि वहाँ पर वापकर online classes आ सकती है, तो जिससे बच्चे अपनी jobs भी कर रहे हैं और प्लस जो classes है, वो online है तो उनका travel का hassle नहीं होगा ऐसी चीज़ें कुछ बच्चों के favor में और कुछ के against, depend आपका course structure क्या है उसके according वो चीज़ें आपको effect कर सकती है कुछ courses ऐसे हो सकते हैं कि जो online पढ़ा ही न जाएं तो उनमें शायद आपको आगे पीछे करना पड़ सकता है course selection को लेके या वहाँ पर जाके courses चेंज करने पड़ सकते हैं या यहाँ पर apply करने के time पे इन चीज़ों का आप ध्यान रख सकते हो अपने institute के साथ इस चीज़ को cross check कर सकते हो double check कर सकते हो लेकिन overall यह जो lockdowns होगा या आने वाले दिनों में अगर restrictions बढ़ती भी हैं तो somewhere जैसे first lockdown बहुत serious था second lockdown उसके मुकाबले उतनी restriction नहीं लगी थी उतना कुछ बंद नहीं हुआ था इस lockdown में एक चीज़ अलग अलग countries confirm कर चुकी है कि international travel नहीं रोका जाएगा चाहे वो tourist category का हो चाहे वो working category का हो और चाहे वो study category का हो तो study category तो सबसे priority में रहती है तो हमेशा चलती रही है और चलती रहेगी आगे भी सो निश्चिंत होके अपनी applications को लगाए और definitely अब थोड़ी दूरी भी mundane करके चले हम restrictions को भी follow करें ताकि अपने आपको safe भी रखें और all centers वाले बच्चे जो हैं वो definitely अपनी classes को बहुर ज़्यादा seriously लें क्योंकि घर पे बैठके उनको पढ़ना है responsibility लेनी है तो Broadway की online classes available है आप Broadway की academy से contact कर सकते हो और online classes घर पे start कर सकते हो लेकिन immediately जतनी जल्दी हो सकता अपनी hours classes को start करें क्योंकि physical के comparatively online learning में थोड़ा process slow होता है आपको groups नहीं मिलते आपको साथ वले बच्चे नहीं मिलते जहां से exchange learning होती है तो इन चीज़ों को आपको follow करके चलना है बट process को रोकना नहीं है because अगर आप जिस चीज़ को मान के चलो कि ना ना करते भी September के लिए बहुत ज़ादा रश है अगर आप ये इंतसार कर रहे हो कि 15 January तक की restriction है उसके बाद खुलने वाली है तो मैं being professional मैं ऐसा नहीं गिनता क्योंकि 15 January तक के बाद तो COVID और बढ़ेगा घटेगा नहीं अभी इसकी peak कहीं आसपास नहीं है तो एक दो महिने तक भी ये process चल सकता है So do not delay your applications और your process of application तो अपनी applications को time से अगर चलाना चाते हैं तो आपको अपनी learning जो है उसे continue रखना पड़ेगा आगे भी इस channel पर regular information updates मैं आपको देता रहूँगा बाकी Broadway के सभी offices खुले आप कहीं पर भी appointment बना के मिल सकते हैं अपने question doubts को clear कर सकते अपनी applications को initiate कर सकते हैं Thank you